ChahDhala जी का स्वाध्याय पंडित दौलत राम जी द्वारा विरचित हम कर रहे हैं। मंगलाचरण करेंगे। तीन भुवन में सार, वीतराग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिवकार, नमो त्रियोग संहारिके, नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयर्याणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोए सब साहुणम। पंच परमेष्टि भगवान की जय। पैंतालीस मिनट के लिए सभी प्रकार के पापों का त्याग करके सभी नौ बार नमोकार मंत्र पढ़ लें। हम्म। तो हमने कल देखा था कि संन्यास मरण बारह व्रतों के बाद मरण समय में संन्यास मरण या समाधि मरण जरूरी है। क्या होता है इससे? अगली लाइन में ये चीज बता रहे हैं कि इसका हमें क्या फायदा है। कि क्या कह रहे हैं, यो श्रावक व्रतपाल स्वर्ग सोलह उपजावे। कि श्रावक व्रतपाल जो बारह व्रत बताए उनका पालन करके और साथ ही साथ संन्यास मरण करके क्या होगा, जो श्रावक है, जो आप और हमारे जैसा गृहस्थ है, है ना, अगर वो ऐसा फॉलो भी कर ले तो उसे क्या मिल जाएगा, सोलह स्वर्ग में से किसी भी स्वर्ग में जा सकता है। जो मिथ्या दृष्टि श्रावक है वो तो जा सकता है सिर्फ बारहवें स्वर्ग तक, लेकिन जो सम्यक दृष्टि है ना और देशव्रती है, जिसने कि बारह व्रत अंगीकार किए और मरण समय संन्यास लिया है, वो सोलहवें स्वर्ग तक भी जा सकते हैं। फिर क्या कह रहे हैं, तहते चय नर जन्म पाए मुनि हवे शिव जावे। क्या कह रहे हैं कि वहां से चय कर, चय मतलब छूट कर, छूट कर कहाँ से, स्वर्ग, जिस भी स्वर्ग में गए हों वहां से छूट कर नर जन्म पाए, मतलब फिर से मनुष्य जन्म पाता है। और उसके बाद क्योंकि उसकी पुरानी भावना क्या थी, बारह व्रतों में हमने जो शिक्षा व्रत देखे थे उनमें यही तो था ना कि मुनि बनने पर उसके कैसे भाव रहेंगे। तो क्योंकि उसने पहले ऐसे भाव भाए हुए हैं तो वो जब उसे फिर से मनुष्य भाव मिलेगा है ना, तो मुनि होकर शिव जावे, मोक्ष को जाता है, मुनि बनकर मोक्ष को जाता है। तो ये इस चीज का, ये बारह व्रत और समाधि मरण लेने का बेनिफिट बता रहे हैं। ठीक है, किसी को इसमें कोई प्रश्न?
इसके बाद हमारी यहाँ पर चौथी ढाल खत्म होती है, ठीक है। और इसके बाद हम करेंगे फिफ्थ ढाल शुरू। फिफ्थ ढाल क्योंकि उसके ऊपर वो पावर पॉइंट नहीं है तो ये उन हमने पीडीएफ खोल लिया इसका, ठीक है। सिमिलर ही है लेकिन जस्ट पिक्चर्स नहीं मिलेंगी इसमें। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, बारह भावनाएं किस लिए, भावनाओं के चिंतन का कारण, इसका अधिकारी कौन है और इसका क्या लाभ है। तो क्या कह रहे हैं, मुनि सकल व्रति बड़ भागी, भव भोगन ते बैरागी, बैराग उपावन माई, चिंते अनुप्रेक्षा भाई। तो अभी तक हमें क्या बता दिया था, सम्यक दर्शन बताया, सम्यक ज्ञान बताया, सम्यक चारित्र बता दिया। चारित्र बता दिया तो उसका लाभ भी बता दिया कि क्या लाभ मिलेगा, ठीक है। अब उसका थोड़ा सा एग्जीक्यूशन बता रहे हैं कि अगर हमारे अंदर इंटरेस्ट ही नहीं आए ये सब करने का, बारह व्रत को लेने का, तो उसके लिए क्या करना है ना। तो उसके लिए फिर बता रहे हैं कि भाई उसका जो हम फायदा देखेंगे तो हमें लगेगा कि नहीं हमें करना चाहिए। ये चीजें हमें तत्वार्थ सूत्र में भी जानने मिलती हैं कि शरीर भोगों से विरक्त होने की भावना को हमें भाना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि वैराग्य के लिए, वैराग्य के बिना इस रास्ते पर आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है। अगर हम सारा दिन विषयों की बातें सोचते रहें और सोचे कि हम अपना कल्याण कर लेंगे तो पॉसिबल ही नहीं है। इवन मुनि महाराज भी हैं जो, उन्हें भी इन भावनाओं का चिंतन करना ही पड़ता है। ये, ये बारह भावनाएं संवर का कारण बताई हैं। कितनी बड़ी बात है। संवर मतलब कर्मों का आना रुक जाना। ये बात जिस समय हम ये चिंतन कर रहे होंगे उस समय कर्म का आना रुक जाएगा। किन कर्मों का आना रुक जाएगा? पाप कर्मों का आना रुक जाएगा। तो इसलिए बारह भावनाएं जो हैं संवर का भी कारण है और पुण्य का भी कारण है, ठीक है। तो यहाँ पर किस कैसे शुरू करें, भावनाओं के चिंतन का कारण क्या बता रहे हैं, मुनि सकल व्रति बड़ भागी। मुनि जो है सकल व्रति, एक तो थे देशव्रती और एक सकल व्रती। देशव्रती में हमने क्या बोला था, जो अणुव्रत बारह व्रत लेके श्रावक की तरह से रहे, है ना। और एक हो गया सकल व्रती मतलब महाव्रती। तो मुनि जो हैं उनके पास महाव्रत होता है, वो सकल व्रती हैं, हर तरह के पापों का त्याग, ठीक है। सकल मतलब कंप्लीट और व्रती व्रत लेना, तो पांचों पापों का उनका त्याग रहता है, महाव्रती। बड़ भागी, बड़ भागी मतलब बड़े भाग्यशाली हैं, क्यों? क्योंकि वे भव भोगन ते बैरागी, वो भा संसार और भोगों से, भव और भोग से, है ना। तो भव मतलब संसार और भोग मतलब जो विषयों, विषय भोग है, उनसे बैरागी, बैरागी मतलब विरक्त हो जाते हैं। तो क्या होता है विरक्त होने से? वैराग्य उपावन माई चिंतई अनुप्रेक्षा भाई, कि वे जो वैराग्य है, वैराग्य रूपी पुत्र को उपावन उत्पन्न करने के लिए माई माता के समान है। क्या चीज है? बारह भावनाएँ, बारह भावनाओं का चिंतन करने से अंदर में वैराग्य उत्पन्न होता है। तो बारह भावना को क्या लिया? माता की संज्ञा दी, और उसका रिजल्ट क्या निकलेगा? वैराग्य भाव का होना। ठीक है, बारह भावनाएँ माता के समान और उसका रिजल्ट या पुत्र कह लो वो वैराग्य। तो बिना वैराग्य के तो हम लोग सोच ही नहीं सकते कि हम कहीं, अम, इस रास्ते पर आगे बढ़ जाएँ, क्योंकि हमेशा अगर हमारा भोग में ही इंटरेस्ट रहेगा, जबकि यहाँ पर क्या कह रहे हैं, संसार और भोग से विरक्ति ही वैराग्य है, राइट। तो संसार से भी डर लगना जरूरी है कि हमें इस संसार में अब और नहीं रहना, और भोगों से भी विरक्ति जरूरी है। ठीक है, तो इसलिए वो क्या करते हैं, बारह भावनाओं का चिंतन करते हैं। तो उसका कंप्लीट अर्थ अगर हम एक लाइन में इकट्ठा देखें तो, हे भाई, मुनिजन अहिंसा आदि पाँच महाव्रतों के धारी होते हैं, वे बहुत पुण्यवान हैं और संसार के भौतिक सुखों से विरक्त रहते हैं। वे वैराग्य को उत्पन्न करने के लिए माता के समान बारह भावनाओं का चिंतन करते हैं। ठीक है ना। तो शिल्पा जी आप पूछ रहे थे ना कि कैसे हमें इसके बारे में भी तो बताओ, है ना। तो आचार्य ने सब कुछ सोच रखा है, पूरा फुल पैकेज के साथ है। तो अभी तक तो क्या कर लिया हमने, चारित्र तक पहुँचे कि हाँ तुम्हें ये करना चाहिए, ऐसे व्रत पालन करने चाहिए, इसका क्या फल है ये बता दिया। अब क्या कह रहे हैं कि भाई अगर नहीं किसी का मन लगे तो क्या करेगा वो, तो ये भावनाएँ भाई उसके लिए भी एक सोल्यूशन दे दिया, क्योंकि तुम अपना थॉट प्रोसेस बदल लो।
अच्छा। अपन सम्यक दर्शन और सम्यक चारित्र सब में एक ही एक ही चीज है क्या? अनुव्रत सब में आया है?
हाँ, सॉरी,
गुणव्रत, ये सम्यक ज्ञान अपन ने जो पहले वाली से पढ़ा है, सम्यक ज्ञान सम्यक चारित्र जो भी, तो ये अनुव्रत सब में दोनों में आता है, दोनों में शिक्षा व्रत आएगा?
हाँ हाँ, दोनों, दोनों में शिक्षा व्रत नहीं समझ में, आपका प्रश्न थोड़ा क्लियर नहीं है, लेकिन
नहीं। हाँ, मेरे को भी क्लियर नहीं समझ में आ रहा कई बार ना, वो लगता है कि आप सम्यक चारित्र बताना है, आप, आपने बताया कि सम, आपने सम्यक दर्शन बताया।
हाँ हाँ, नो वरी। हाँ हाँ, सम्यक चारित्र, नहीं नहीं नहीं, शुरू में हमने सम्यक दर्शन का पढ़ा था। सम्यक दर्शन ना होने का कारण मिथ्यात्व था, तो हमने ग्रहित मिथ्यात्व और अग्रहित मिथ्यात्व के बारे में पढ़ा था, ठीक है ना?
हाँ। हाँ। हाँ अच्छा अच्छा वो था हाँ हाँ हाँ।
हाँ, फिर हमने ज्ञान के बारे में पढ़ा, ठीक है?
हाँ।
ज्ञान प्रत्यक्ष ज्ञान कौन सा और अप्रत्यक्ष ज्ञान कौन सा, ठीक है?
हाँ।
कि मति श्रुत और मने पर्याय अवधि ज्ञान है ना, और केवल ज्ञान, ये पांच ज्ञान के बारे में पढ़ा।
हाँ। हाँ।
फिर चारित्र के बारे में बताया, तो चारित्र में दो तरह के चारित्र, सकल और देशव्रती, ठीक है?
हम्म। हाँ हाँ बताया हाँ।
दे-, सकल व्रती मुनि महाराज और देशव्रती गृहस्थ, ठीक है? तो देशव्रती का मतलब क्या, जो अणुव्रत, पार्शल, ठीक है? तो उसमें फिर बारह व्रत बताए थे, क्योंकि पांच अणुव्रत,
हाँ। हाँ। हाँ पांच अनुव्रत और तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रत।
फिर चा-, चार, हाँ, हाँ, ठीक है ना, सात और पांच बारह, ठीक है।
हाँ। हाँ। तो ये अनर्थ धन त्याग व्रत और ये फिर आपने इसमें भी बताया थे, ये कब बताया था?
हाँ, वो अलग से नहीं है, वो इसी का पार्ट है, अ, शिक्षा व्रत का पार्ट है।
हम्म, शिक्षा व्रत का पार्ट, अच्छा ये गुणव्रत का पार्ट नहीं है ये।
हाँ,
मैं गुणव्रत का, हाँ सॉरी, बस मैं उसी में कंफ्यूज हो रहा था कि सब दोनों में कैसे आ सकता है।
गुणव्रत का नहीं, नहीं, अ, दोनों में नहीं है,
है ना दंडवत गुणव्रत का पार्ट है ना।
गुणव्रत का पार्ट है, यस,
हाँ या
हाँ हाँ।
ठीक है ना। दिग्व्रत, देशव्रत और अनर्थ दंड व्रत जो है गुण, अ, व्रत के पार्ट है, और
दंडवत
तीनों हाँ।
जो चार शिक्षा व्रत हैं वो हैं, अ, प्रस्तुत,
हाँ वो सामायिक,
सामायिक
सामायिक,
औषध उपवास,
प्रसुद उपवास
हाँ, और अतिथि संविभाग।
भोग उपभोग और अतिथि, हाँ
संविभाग।
हाँ, हम्म, क्लियर हो गया?
अतिथि सभी बात, हाँ ठीक है, हाँ हाँ समझ में आया। मेरे को- हाँ थोड़ा सा कंफ्यूज, सॉरी, इसलिए मैंने बोला ये शुरू हो गया था इसलिए मैं पहले पूछ लूँ।
हाँ, नो वरी। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है।
चल थैंक यू.
तो अब वो ये चीज अब बता रहे हैं कि भाई ठीक है, ये तुम्हारे पास टूल है अपने आप को उन चीजों में लगाए रखने का, क्योंकि वैराग्य नहीं होगा तो व्रत लेने का मन भी नहीं करेगा, और व्रत नहीं लिया तो चारित्र नहीं आएगा, राइट? चारित्र नहीं आएगा तो फिर हम अपना कल्याण नहीं कर पाएंगे। हमारे पास क्या रह जाएगा? सम्यक दर्शन और सम्यक ज्ञान, मतलब हम चतुर्थ गुणस्थान तक ही रह आएंगे, ठीक है। भले ही हम अपना मोक्ष निश्चित कर लें, सम्यक दर्शन अगर हो जाए एक बार तो मोक्ष तो निश्चित, निश्चित है, ठीक है, लेकिन वो जो समय है, जितने टाइम में मोक्ष होगा वो अनंत काल है, ठीक है। लेकिन चारित्र पालन करने से वो अनंत काल हमने कितने भवों में समेट दिया? सात या आठ भव, ठीक है ना। तो इसलिए इतना इम्पोर्टेंट है चारित्र का पालन करना। तो फिर चारित्र का पालन करने में अगर किसी को मन ना करे तो फिर वो इन भावनाओं को डेली भाए, तब उसे पता चलेगा रियलिटी क्या है।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं, भावनाओं का फल, भावना भाने से हमें क्या मिलता है। इन चिंतित सम सुख जागे, जिमी ज्वलन पवन के लागे। जब ही जिय आत्म जाने, तब ही जिय शिव, शिव सुख ठाने। क्या कह रहे हैं कि आ, इन चिंतित, इनका चिंतन करने से सम सुख जागता है। सम सुख मतलब समता रूपी सुख जागता है, जागृत हो जाता है। तो समता में रहने में इजी रहता है हमारे लिए, हमारे अंदर हाव हाव की, क्योंकि रियलिटी पता चलती है इससे हमारे को अपने जीवन का, जगत का स्वभाव है ना, स्वभाव मतलब उसकी क्या नेचर है, जगत की क्या नेचर है और हाँ, शरीर की क्या नेचर है, ये सारी चीजें हमें बारह भावनाओं का चिंतन करने से पता चलती है। तो उससे क्या होगा, तो उससे सम सुख जागे, हमारे अंदर समता रूपी सुख जागता है। जिमी जैसे ज्वलन पवन के लागे, जैसे हवा के लगने से अग्नि भड़कती है, ठीक है, जैसे हवा के भड़कने से अग्नि बढ़ जाती है, है ना, वैसे ही इनका चिंतन करने से हमारे अंदर समता सुख भड़क जाता है। जैसे कभी आपने नोटिस किया होगा कि हम कभी देशभक्ति के गाने सुनते हैं तो हम बहुत एकदम से बड़ा उस फीलिंग से भर जाते हैं, ठीक है। कभी आ, राग रंग वाले गाने सुनते हैं, रोमांटिक गाने जिसे बोलते हैं ना, आ, तो उन गानों को सुनने के बाद वैसे वैसे भाव होने लगते हैं, पुराने कभी के संस्कार याद आने लगते हैं, कुछ भी है ना उस तरह के। या फिर हम कभी भक्ति के गीत सुनते हैं तो हमारे अंदर भक्ति जागने लगती है, ठीक है ना। तो हमारे अंदर जैसा हम सुनते हैं, सोचते हैं, वैसा हमारे अंदर भाव जागृत होते हैं। उसी साइकोलॉजी के ऊपर बारह भावनाओं क्रिएट करी हैं। क्रिएट भी क्या करी हैं, ये हैं ऑलरेडी, उनको सिर्फ बताया जा रहा है यहाँ पर, है ना, किन किन बातों से हमारे अंदर वैराग्य के भाव उपजते हैं, ठीक है ना, कि हमें जिस तरह का माहौल मिलेगा हमारे अंदर वैसे ही इफेक्ट्स आ जाते हैं, इमोशंस आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम्म
एक क्वेश्चन हाँ एग्जैक्टली यही हम लोग का डेली का चैलेंज है कि हमें एटमॉस्फेयर तो ऐसे में नहीं रहते ना जिसमें हम लाइफ बारह भावनाओं जैसी हो और आ, मतलब जो लोग इस तरह के जीवन जीने की कोशिश करते हैं they are not very well accepted in society क्योंकि वो थोड़ा ऑड मैन हो जाते हैं सोसाइटी में।
हाँ।
तो it's really challenge.
हम्म It is a challenge, yes I agree, specially जब जहाँ जिस एटमॉस्फेयर में हम लोग रहते हैं वहाँ पर तो इस तरह का लाइफस्टाइल और भी ज़्यादा डिफिकल्ट माना जाता है।
हम्म।
लेकिन उसके लिए एक सॉल्यूशन ये दिया गया कि आप सत्संगति रखो, जैसे एनवायरनमेंट आपको चाहिए वैसा एनवायरनमेंट के लोगों को आप अपने चारों तरफ रखो, है ना?
हम्म, हाँ।
तो उससे क्या है कि आपको बहुत ईज़िली आप लाइफ़ को जी सकेंगे फिर।
हाँ, वरना मतलब ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि मिलते नहीं है।
कि हाँ।
खैर आजकल तो उस तरह के लोग जो, जो जिस मेरे मे बी इंडिया में थोड़ा इजी है ये चीज पाना, यहाँ थोड़ा टफ है।
हुँ। इंडिया में कोई क्वेश्चन नहीं करता है, लेकिन फिर भी आजकल वहाँ भी बहुत टफ है, क्योंकि बड़े शहरों में अगर आप रहते हैं तो वहाँ तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, लेट्स से अपार्टमेंट लाइफ है आपकी, तो वहाँ पर सब लोग आपको बोल-बोल के ही कहेंगे कि ये क्या ज़िंदगी जी रहे हो तुम, है ना?
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पर भी आज के समय में सत्संगति रखना, साधर्मी के साथ रहना ज़रूरी हो गया। अगर आप मंदिर के आस-पास कहीं रहते हैं ना तो तो मिल जाएगा आपको, अदरवाइज़ आप थोड़ा भी दूर रहते हैं तो आपको अ, साधर्मी भाइयों का मिलना बहुत मुश्किल है वहाँ भी।
ये हाँ। हम्म, हम्म। क्या, क्या है इस जिंदगी में देखने में ये रूखी दिखती है, लेकिन अंदर में इसमें बहुत रस है। जो इसको रस कर लेता है वो, लेकिन देखने में बहुत रूखी दिखती है, क्योंकि आप वो ढेर सारे चूड़ा चूड़ी पहन के नटखट नटखटाते हुए नहीं चल रहे हैं।
जी। हाँ। जी।
ऐसा नहीं कि जैसे जो इस जिंदगी पे चला है उनके जीवन में रस नहीं है, उनके जीवन में बहुत रस है, बहुत बिजी है वो, क्योंकि एक के बाद एक उनके जीवन की प्रायोरिटीज है, लेकिन बाहर से वो रूखे दिखते हैं कि वो सब वो नहीं करते, तो लोग बाग उनको ऑड मैन समझते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ। बिल्कुल सही है, क्योंकि जजमेंटल माइंड रहते हैं, राइट? हम लोग बड़े हुए हैं जजमेंट करते हुए, तो अगर हम बहुत रूखा जीवन जी रहे हैं ना, तो हमारे लिए क्या जजमेंट पास होगा कि क्या पता इनके लाइफ में क्या तकलीफ चल रही है, इसलिए धर्म की ओर चले गए, है ना?
हाँ। हाँ।
पता नहीं क्या तकलीफ है इसलिए पता नहीं शायद पैसों की कमी है इसलिए कपड़े नहीं खरीदते।
या और बोलते हैं
हाँ, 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 ये तो बहुत ही होता है, ये तो बहुत ही होता है कि इतने बेकार कपड़े, ड्रेसिंग सेंस नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं,
हाँ ना एंड शादी के
हाँ जी।
पता नहीं क्या क्या।
या और बोलते हैं अभी ये तो इतना धर्म कर रहे हैं, संन्यासी लेंगे अभी, ऐसा ही लगता है, ऐसे ही बोलते हैं।
हाँ, बहुत, बहुत सारा।
<laughs> सही बोल रहे हैं आप।
तो क्या करें ना ये पंचम काल का सम
लेकिन यहाँ कर सकते हैं, इंडिया में नहीं कर सकते, यहाँ करते हैं फिर भी हम यहाँ रहते हैं तो भी उनकी अपेक्षा हम ज्यादा करते हैं एक्चुअली।
हाँ। ज़्यादा कर पाते हैं क्योंकि यहाँ पर लोग
हाँ अपन ज्यादा करते हैं, वो लोग नहीं करते हैं।
हाँ, जूम में
झाँकते नहीं हैं एक-दूसरे के जीवन में, है ना?
हाँ, इसलिए यहाँ
हाँ हाँ
यहाँ पर जो तुम कर रहे हो क हुँ।
किसी की परवाह नहीं करते हम। वहाँ तो डर लगता है, यहाँ तो कहाँ डरना।
हाँ, वहाँ पर क्योंकि बेधड़क अंदर आकर तुम्हारे ऊपर आक्षेप रचा जाएगा
हाँ।
मैं तो सोचती हूँ एक तरह
कि
हाँ।
से अच्छा है, खाली हम वो बारह व्रत के लिए कोई कोई व्रत नहीं ले पाएंगे, लाइक पानी शुद्ध नहीं मिलेगा, लेकिन वहां पे
बिल्कुल। पानी भी वर्षा जी आपको शुद्ध मिलेगा अगर आप ठान लेना कि आपको करना है।
नहीं।
हाँ हाँ, वो तो करते ही हैं, भावना तो।
ऐसा स्रोत मिल जाता है, यहाँ पर भी अभी जैसे अ, हम जहाँ रहते हैं, वहाँ पर भी 2 अभी जहाँ नया मंदिर बन रहा है, वहाँ 2 स्तोत्र हैं डायरेक्ट वाटर आने के।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ, अच्छा।
नीचे से पानी आ रहा है, जी। तो ऐसा नहीं है, अपना बस सोच पक्का करिए, दृढ़ता रखिए, सब कुछ अपने आप होता चला जाता है।
हाँ हाँ, बस। और इंडिया में ज्यादा लोग ये रहते हैं, लाइक इसकी सुने उसकी सुने, हमें कहाँ सुनना है किसी को, हमें तो
हम्म,
जी।
हमारी सुनना है।
नहीं, और एक दूसरे से गलतियां देखते हैं।
यहाँ कर सकते हैं लेकिन, हाँ, लेकिन
हाँ जी, गलती
वहां सब एक दूसरे की सिर्फ गलतियां देखते हैं, यहाँ कोई को किसी से मतलब नहीं है, जो जितना कर रहा है कर लो, जिससे जितना बना।
यहाँ आप कर सकते हो इजीली। हाँ हाँ, यहाँ कोई को जिसको जो करना है करो। हाँ।
हाँ।
बिल्कुल, बहुत अच्छा
बहुत फर्क है।
उल्टे एक दूसरे की देख के यहाँ करते हैं, एक दूसरे की देख।
हाँ, बल्कि बल्कि ज्यादा भावना जागृत होती है एक दूसरे को देख
हाँ।
हाँ।
वही स्पेशली,
के यहाँ पे, क्योंकि और दूसरी अपने को आसपास की चीजें नहीं है अपने को करने को,
और
हाँ।
दूसरों से जैसे गॉसिप बोलते हैं ना, वो सब अपने को करने की जरूरत नहीं पड़ती है।
स्पेशली वो कुवैत,
हाँ, हाँ, हाँ। चलिए अब और आगे बढ़ते
चलिए।
स्पेशली कुवैत के बाद,
हैं।
हाँ।
हाँ।
कुवैत के बाद तो हम जूम से ज्यादा लाभ ले रहे हैं।
हाँ।
हाँ, हाँ।
चलिए, जब ही जी आत्म जाने, कि जब जीव इस आत्मा को जानता है, तब ही जी शिव सुख ठाने। ठाने मतलब प्राप्त करता है, कि जैसे उसे पता चलता है जीव इन भावनाओं के द्वारा जब जीव आत्मा को पहचानता है, तब ही जीव मोक्ष रूपी सुख को प्राप्त करता है। कि ये जब तक पता ही नहीं है जीव क्या है, है ना, तो ये भावनाएं क्या करती हैं, ये हमें जीव से अपने आप से पहचान कराए रहती हैं, और फिर हमारा क्या है, अंतरंग से मोक्ष की तरफ गमन करना इजी हो जाता है और हमारी दृढ़ता बढ़ती है उसमें, ठान लेते हैं हम उसको, राइट। शिव सुख ठाने कि हमें मोक्ष सुख को प्राप्त करना ही है। तो ये हमारे को इन भावनाओं का फल बता दिया, ठीक है। तो अब यहाँ से पहली भावना शुरू होती है, अनित्य भावना। अनित्य भावना हमने बहुत बार राजा राणा छत्रपति पढ़ा होगा, या कहाँ गए चक्री जिन जीता, है ना, सभी ने सुना है उसको। तो अनित्य, अनित्य का यहाँ पर क्या मतलब है?
हाँ।
अनित्य मतलब कुछ भी यहाँ पर नित्य नहीं है, ठीक है। किसी अपेक्षा से बोल रहे हैं, अब जितनी भी बातें करी जाएंगी किसी ना किसी अपेक्षा से, तो किसी अपेक्षा से यहाँ पर जो कुछ भी दिखाई देता है सब अनित्य है, ठीक है। तो क्या क्या अनित्य बता दिया? जोवन गृह गोधन नारी है गए जन आज्ञाकारी, इंद्रिय भोग छिन थाई, सुर धनु चपला चपलाई। क्या? जोवन, जोवन मतलब यूथ, जवानी, गृह हमारा घर। जवानी कैसे सबको मालूम है अनित्य है, किसी ने नहीं देखा कि जवानी हमेशा रही आए, राइट। यहाँ पर भी बहुत सारे लोग हैं जो अब अपनी, अ, फोर्टी फिफ्टीज में या उससे भी ज़्यादा वाली रे-, रेंज में आ रहे होंगे। तो यूथ जो था अट्ठारह उन्नीस बीस साल की उम्र जो थी सब छूटता जा रहा है, राइट। तो अनित्य है तभी जा रहा है, परमानेंट नहीं है। गृह, गृह कैसे? गृह भी हमारा छूट जाता है। एक तो ये है कि भाई, आ, हमारे अगर हम अपने पेरेंट्स को देखें, अपने ग्रैंड पेरेंट्स को देखें, आज वो नहीं है उस घर में, राइट। तो घर, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये भी छूट जाती हैं, चाहे मरण समय छूटती हों, लेकिन गृह, गोधन, गोधन मतलब जो जानवर आदि पहले के समय में पालते थे ना, उसको गोधन बोलते थे। गोधन, नारी, नारी स्त्री, है ना, और हई घोड़ा, गए हाथी, और जन जो तुम्हारे आज्ञाकारी जन, मतलब तुम्हारी family के लोग, ये सब क्या है, ये सब कुछ भी नहीं बचता।
फिर इंद्रिय भोग, जितने भी इंद्रिय भोग हमने पंचेंद्रियों की इंद्रिय भोग को भोगा, छिन्न थाई, छिन्न थाई मतलब क्षण मात्र रहने वाले हैं। किस तरह से? जैसे सुरधनु, सुरधनु होता है इंद्रधनुष, चपला चपलाई और बिजली, बिजली और इंद्रधनुष के समान ये सब चीजें और इंद्रिय भोग जो हैं क्षण मात्र रहने वाले हैं। ठीक है, तो कितनी बार हमने देखा कि पुराण जी पढ़ते समय कि कितनी बार सिर्फ बिजली कड़की बादलों में, है ना, और उसको देखकर वैराग्य हो गया। तो ये जो अनित्य भावना है बेसिकली यही तो भाई जाती है उस समय जब उन्हें वैराग्य हो जाता है इन चीजों को देखकर, ये रियलाइज होता है कि कुछ भी रुकने वाला नहीं है, मेरी जवानी, मेरा राज्य, मेरा, मेरी संपदा कुछ भी नित्य नहीं है, तो मैं इनके पीछे क्यों भागूं। ठीक है ना, तो ये सब कुछ रियलाइज करा रहे हैं कि आप किसके पीछे भाग रहे हैं। जिस पैसे के पीछे हम भागते हैं, कभी नोटिस किया है कि कितनी जल्दी आता है और कितनी जल्दी चला भी जाता है। लक्ष्मी को इसीलिए चपल चंचल बोलते हैं ना, चंचला लक्ष्मी, है ना। कर्म का जैसा उदय चल रहा होता है वो वैसा वैसा फॉलो हो जाता है। जैसी खराब कर्म का उदय आ रहा होगा, सारा पैसा ना चाहते हुए भी छोड़ के चला जाता है। कुछ ऐसा होगा, डिसीजन गलत लिया जाएगा कि वो सब चला जाएगा, राइट। तो इतना सब कुछ अनित्य है। और जो हम मरण आदि देखते हैं अपने मित्रजनों का, परिवारजनों का, वो तो सभी जानते हैं, है ना। एकदम से कहने में आ जाता है कि कुछ भी यहाँ पे परमानेंट नहीं है, है ना। सब ये जितना भी है कुटुंबी जन सब छोड़ छोड़ के जाते हैं। हम सोचे कि हम किसी को यहाँ रोक लें तो वो पॉसिबल, पॉसिबल ही नहीं है, है ना। तो रियलिटी से फेस कराने का काम है ये बारह भावना। कई बार हम उस चीज़ को इग्नोर करते रहते हैं, हमें सब पता है लेकिन हम, हमारा मन नहीं करता इनको एक्सेप्ट करने का। तो ये चिंतन करना है, ये आपको सामायिक के लिए विषय दिया जा रहा है कि जब शांत बैठो तो किसका चिंतन करो, बारह भावना का चिंतन करो। तो उससे क्या होगा, अंदर में समता का सुख जागृत होगा। उससे क्या होगा, हम अपने आप को और दृढ़ता के साथ मोक्ष मार्ग पर चलने के लिए स्थित कर पाएंगे। ठीक है, अनित्य भावना। किसी को कोई प्रश्न अनित्य भावना से? सबको बात समझ में आ रही है कि हम अनित्य भी हैं?
चारू जी इसका मतलब मतलब है कि दृष्टि को पर्याय वस्तु से हटाकर स्वभाव सन्मुख करना।
तो पे लाना है। हाँ।
हाँ।
हाँ, मतलब ये सब अनित्य, अपने साथ रहने वाले नहीं है कभी भी है, ये सब चले जाने वाले, चंचल है, मतलब ये सब चीजें।
क्षणभंगुर है सभी।
वही।
बिल्कुल, है ना?
घर परिवार सब कुछ अपने साथ नहीं रहेगा।
हाँ। हाँ, जैसे आप कभी नोटिस किया हो, जैसे अप, अ, कर्म के ऊपर कोई अगर हम स्लाइड बनाते हैं, राइट, लेट्स से हम प्रीवियस लाइफ जी है हमने, तो एक ही जीव कभी कुछ बन रहा है, कभी कुछ बन रहा है, तो उस पर्याय की अपेक्षा कभी कुछ बन रहा है, कभी कुछ बन रहा है, तो क्या है, पर्याय जो बदलती जा रही हैं, तो बदलाव क्या है, वो अनित्य वर्ड यूज किया बदलाव के लिए, परिवर्तन, है ना। वो एक अलग बात है कि जो उसमें जीव है वो बना हुआ है, तो उसको आगे की भावना में देखेंगे, ठीक है ना, कि वो एकत्व भावना जो है हमारी उसमें हम जानेंगे। लेकिन अभी क्या है, हम पर्याय की अपेक्षा से सब चीज अनित्य है, सब में बदलाव आ रहा है।
मैं मैं एक चीज ऐड करूं, जैसे मेरे बचपन में मेरे घर में दस लोग रहते थे और उन दस में से एक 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 करके छह लोग मर गए।
जी। अच्छा।
और कैसा मतलब कभी कभी देखो तो इतना वो लगता है कि बस हम चार लोग बचे हैं। और कभी कभी मैं सोचती हूँ उन कमरों में जिसमें मम्मी पापा रहते थे, दादा दादी, चाचा, मेरे तो मौसा मौसी, मतलब इतने लोग मर चुके हैं, लेकिन इतना लगता है कि अब सब जा चुके हैं।
राइट।
और निश्चित रूप से अब हम, मेरे मम्मी पापा दोनों की डेथ हो चुकी है, तो हमेशा ऐसा लगता है बस नाउ वी आर लाइक जैसे युद्ध के मैदान में फ्रंट फेसिंग में आ जाते हैं ना, हाँ, तो बिल्कुल वहां हम पहुंच चुके हैं।
हाँ, वी आर the next, बिल्कुल। बिल-
तो
बिल्कुल, अनित्य भावना ये ही रियलाइज कराती है कि जब वो नहीं रहे तो हम अपने आप को कैसे मान के चले कि हम हमेशा रहने वाले हैं, और जब हम हमेशा नहीं रहने वाले तो हमारे लिए करने लायक क्या चीज़ है, उस पर ध्यान देना है। तभी बोला ना यहाँ पर कि आ, जीव आत्मा के स्वरूप को जानकर मोक्ष सुख को प्राप्त करता है। तो जानने का समय तो मिलना चाहिए ना, अगर हम भोगों में ही लगे रहेंगे तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो उस थॉट प्रोसेस के लिए बारह भावनाएं हमें निरंतर बानी है।
चारू जी नित्य और अनित्य में फर्क बताऊं थोड़ा सा।
हाँ, नित्य, नित्य से अलग अनित्य, अनित्य मतलब टेम्परेरी और नित्य परमानेंट, ठीक है।
ओके, हाँ।
तो नित्य क्या है, जो अभी एग्जाम्पल दिया था, जीव की अपेक्षा देखें तो जीव तो बना ही रहता है, राइट। तो हाँ, आत्मा की अपेक्षा से देखेंगे तो वो नित्य है, ठीक है।
आत्मा ही नित्य है, हाँ। हाँ, और बाकी के
लेकिन पर्याय, हाँ, शरीर की अपेक्षा से देख रहे हैं तो अनित्य है।
अनित्य है। ओके, बहुत सुंदर समझा दिया।
हम्म।
ओके।
हाँ, तो कोई ये नहीं कह दे कि अरे नहीं, हमने तो ये पढ़ा था कि जीव नित्य ही है, तो वो क्या हो जाएगा, एकांत हो जाएगा, मिथ्यात्व हो जाएगा उसमें। जीव अनित्य भी है और जीव नित्य भी है, किसकी अपेक्षा, ये हमें देखना।
फिर से बताइए एक बार एक बार फिर से बताइए क्या बताया?
ठीक है, हाँ, ये जो शरीर मिल रहे हैं ये शरीर छूट रहे हैं, है ना।
जी। हाँ। हाँ।
हमने आ, एग्जा, अपना एग्जाम्पल तो नहीं ले सकते क्योंकि हमें कुछ याद नहीं रहता, लेकिन हमने जो पुराण पढ़े उसमें जाति स्मरण होता है, हाथी कुछ था पहले, एक राजा था, राइट, अभी रिसेंटली हमने पढ़ा, राइट, तो वो राजा का शरीर ही हाथी हो गया, करेक्ट, है ना।
हम्म। हम्म हम्म,
या हम देखते हैं कि वो जाकर देव बन गए, तो जो अभी राजा था वो ही आगे चल के देव बन गया, ठीक है। अब जो देव बन गया और जो राजा है, दोनों में जीव तत्व या आत्मा कह लीजिए वो एक ही है, सेम है, आत्मा नहीं चेंज हुई उसकी, सिर्फ बाहर में शरीर बदला है, ठीक है।
हाँ।
तो जो आत्मा की अपेक्षा बोलेंगे तो जीव नित्य है, हमेशा रहता है, लेकिन जब हम शरीर की अपेक्षा बोलेंगे, बाह्य में जो दिख रहा है उसकी अपेक्षा अनित्य है, ठीक है।
हाँ। हाँ थैंक यू.
और बाकी जो बाहर में हमारी सामग्री दिख रही है वो अनित्य ही, वो तो हमें सभी को दिखाई दे रहा है कि सब छूटता जाता है, आज है कल नहीं है।
पता नित्य है हाँ हाँ। हाँ।
जैसे अभी हम अपने पेरेंट्स की बात कर लें तो साथ कब तक देंगे, थोड़ा टाइम देते हैं, फिर हम उन्हें एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ भाई उन्हें तो जाना ही था, है ना। क्यों जाना था? क्योंकि हमने कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर लिया था कि यह सब कुछ अनित्य है। अनित्य मतलब टेम्परेरी है, तो उनका साथ भी टेम्परेरी था, ठीक है ना। तो इसी तरह से सब चीज में लगाना, अपनी अपनी यूथ में, अपनी एज में, राइट, एज टेम्परेरी है, घर, गाय, रुपया, पैसा, स्त्री, घोड़ा, ये सब सब पे लगाना। ये नहीं कि आ, पेरेंट्स पे तो लगा लिया कि हाँ वो तो टेम्परेरी थे, हमारे साथ जो था उनका वो टेम्परेरी था, लेकिन अब अपने बच्चों के लिए, अपने पार्टनर के लिए, अपने घर के लिए, अपने पैसे के लिए, सब चीज के लिए मान के चलना टेम्परेरी ही है। वो एक अलग बात है कि किसी का साथ हो सकता है आपके सामने बना रहे और हो सकता है आपके सामने छूट जाए, राइट, इट इज पॉसिबल, क्योंकि कौन कितने समय तक रुकेगा ये कोई नहीं जानता। फिर बताते हैं अशरण भावना। अशरण भावना शरण ना होना, है ना, ऐसा समझ में यहाँ पर आ रहा है। तो देखते हैं इसका डिटेल क्या है। सुर असुर खगादिप जेते, मृग जो हरि काल दलेते, मणि मंत्र तंत्र बहु होई, मरते न बचावे कोई। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या बात कह रहे हैं, अशरण। हम क्या सोचते हैं जब हम, चलिए पहले मीनिंग देख लेते हैं। सुर असुर खगादिप, ख, मतलब सुर इंद्र, असुर नागेंद्र और खगेंद्र। खगेंद्र जेते जो जो हैं, मृग जो हरि काल दलेते, ते मतलब उन सबको, मृग जैसे हिरण को सिंह के समान, सिंह अगर हिरण के सामने आ जाए तो क्या एक तरह से काल ही तो नजर आता है उसे, मौत ही तो है उसके लिए, है ना। से, शेर जैसे हिरण के लिए मौत है, वैसे ही आ, इंद्र, नागेंद्र और खगेंद्र जो जो हैं उन सबको हिरण को सिंह के समान मौत नष्ट कर देती है। कि इंद्र को भी नागेंद्र मतलब कि इवन ये जो उपाधियाँ हैं या ये जो पद हैं मिले हैं वो सब भी किस तरह से नष्ट हो जाते हैं? जैसे हिरण को शेर नष्ट कर देता है, ऐसे ही मौत सबको नष्ट कर देती है, काल सबको नष्ट कर देता है। और ऐसे समय पर मणि, जैसे अच्छे से अच्छी मणि है ना, सर्प काट लेता है तो बोलते हैं ना गरुड़ मणि से अच्छा किया जा सकता है, या और भी कोई चिंतामणि आदि मणि है ना, मंत्र हो गए बड़े बड़े रक्षा मंत्र, तंत्र हो गए जो तांत्रिक का सहारा लिया जाता है ना, टोटके आदि, बहु होई बहुत हैं, मरते न बचावे कोई, पर मरते हुए जीव को कोई भी नहीं बचा सकता। ठीक है कि देव राक्षस चक्रवर्ती अथवा चाहे कोई भी क्यों ना हो, वे सब मृत्यु के द्वारा वैसे ही नाश को प्राप्त हो जाते हैं जैसे हिरण सिंह के द्वारा नष्ट हो जाता है। तो हम जैसे पुराण पढ़ते हैं, हमें यही फायदा है पुराण पढ़ने का कि हमने देखा कि किस तरह से इंद्र आदि बनने के बाद भी जब आयु पूरी हो रही है तो वो पद भी छोड़ना पड़ता है, वो चाहे भी तो वहां रुक नहीं सकते, है ना, उनको भी उस आ, उसको भोगना ही पड़ेगा, मरण को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। ऐसे ही चक्रवर्ती का भी हमने देखा है, राइट। चक्रवर्ती भी कितना भी उसके पास नौ निधियां, चौदह रत्न है ना, कितनी भी सेनाएं, कितने भी राजा चारों तरफ उसकी रक्षा के लिए खड़े हों, लेकिन जब आयु का अंत आया तो उसको भी बचा नहीं पाया। तो क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर कि शरण कोई भी नहीं है। प्राची दी, आप कुछ कह रहे थे?
हाँ, मेरा एक क्वेश्चन है, मेरे को हमेशा एक क्वेश्चन मतलब आता है इस लाइन पर, मणि मंत्र तंत्र बहु मर्तिन। जैसे अभी पूज्यपाद स्वामी की उसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने बताया कि इस बहुत तरह के वाला एक स्रोत है कि उसमें मंत्र विद इन से जो ज्वर या सांप का विष खत्म किया जा सकता है मंत्र से।
हाँ, हम्म,
तो एक जगह तो, और जब पूज्यपाद स्वामी जैसे महाराज ने लिखा है आचार्य ने, तो वो बात हंड्रेड परसेंट सत्य है कि वो बिल्कुल होता ही होगा।
बिल्कुल, हाँ जी।
तो फिर फिर क्या कहते हैं, केवल मृत्यु पर ही क्यों ये बोलते हैं? फिर अगर कोई चीज मृत्यु पर सच नहीं है और कहीं और सच है, ये कैसे हो सकता है?
हाँ, मतलब कहने का यहाँ पर क्या है, देखो मंत्र तंत्र काम करते हैं, मना नहीं कर रहे उस चीज के लिए, ठीक है ना।
आप समझ हम्म।
मणि मंत्र तंत्र सब काम करते हैं, नहीं तो ऐसा होता तो हम भगवान पर भक्ति पर भरोसा ही नहीं करें। भक्ति बेसिकली क्या है, स्तोत्र क्या है, स्तुति जो करते हैं वो हम ये मान के करते हैं मंत्र है, है ना, उसके अंदर मंत्र रचित है एक तरह से।
हम्म। हम्म।
लेकिन मरते ना बचावे कोई, अगर आयु पूरी हो गई, काल पूरा हो गया, उस समय मंत्र तंत्र भी काम नहीं करता।
नहीं तो मेरा क्वेश्चन ये है कि जब काम कर रहा है तो वो किस पे काम कर रहा है?
हम्म। जी।
मतलब तो तो मतलब आप ये कह सकते हो कि दर्द निवारक मंत्र तो है लेकिन मृत्यु निवारक मंत्र नहीं, आप ये कह रहे हो।
हाँ। हाँ, बिल्कुल। दर्द निवारक टेम्परेरी जो आपको प्रॉब्लम आई है और अगर आपका अभी काल नहीं आया है तभी वो आपके साथ काम देगा, ठीक है ना। तो ये जो मंत्र तंत्र आदि हैं ये भी पुण्य होता है तभी काम करता है, अदरवाइज ये भी काम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हो सकता है आपको उस तरह का पढ़ने वाला ना मिले, हो सकता है आपके पढ़ने में कोई गलती हो, हो सकता है आपकी उतनी श्रद्धा ना हो, तो वो असर ही नहीं करेगा, ठीक है ना।
हाँ।
तो वैसे ही निमित्त बन जाएंगे कि आपको वो मरते समय नहीं बचा पाएगा। तो ऐसा नहीं समझिए कि मंत्र में कोई प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम अपने पुण्य में है,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा ठीक है, समझ गए आप, आपकी बात।
ठीक है। अपना पुण्य छीन हो गया।
वो ही सेम मंत्र किसी और पे हो सकता है लग जाए, लेकिन चूंकि आपका पुण्य क्षीण है तो आपके संग वो बानक सही नहीं बनेंगे, मतलब
यस, यस, वो नहीं वर्क करेगा।
हाँ, और आयु आ गई है,
ऑल the process सही नहीं। गॉट इट.
यस,
आयु आ गई तो फिर कुछ नहीं कर सकता मतलब फिर।
हाँ ठीक है ठीक है, मेरे को बहुत अच्छे से समझ।
हाँ, हाँ, जब तक पुण्य है तब तक वो काम करेगा। तो आप, आप इसमें ये भी समझिए ना कि आप सिर्फ मंत्र तंत्र पर भरोसा करके नहीं रह सकते, आपको
हम्म।
हम्म।
अपने अंदर भी देखना पड़ेगा आपके पास वो पुण्य है कि नहीं है, आपके पास उतना काल आपका बचा है कि नहीं बचा, ठीक है ना।
हम्म।
तो पुरुषार्थ करना हमारा काम है, वो असर करेगा नहीं करेगा ये नहीं कह सकते। अगर ऐसा होता तो आज की डेट में हर डॉक्टर हर मरीज को बचा लेता, राइट?
हम्म।
कि डॉक्टर तो कभी कमी नहीं छोड़ता ना अपनी तरफ से, राइट?
हम्म।
अगर एक मेडिसिन एक को बचा लेती है और दूसरे को नहीं बचा पाती तो इसका मतलब क्या है, राइट?
हम्म। बेसिकली आपका पुण्य इतना होना चाहिए कि आपकी all the ducks in the row होनी चाहिए, तभी आपका सब चीजें वर्क करेंगी, चाहे आप उस टाइम आपको, लेकिन अगर आपका पुण्य नहीं है और all the ducks in the row नहीं है तो आप आपका काम नहीं।
हाँ, पुण्य छीन हुआ तो रावण को भी कोई नहीं बचा पाया, जबकि उस पे कितनी रिद्धियां सिद्धियां थी, राइट?
हाँ हाँ।
एक पूछना था चारू,
पुण्य छीन हो गया ना।
जिसकी जितनी आयु है उतना ही उनको मिले।
हाँ,
वेरी नाइस,
क्लियर हुआ?
मुझे कुछ पूछना था
हाँ
डिफरेंट वे में।
चारू।
जी वर्षा जी, आप क्या पूछ?
हाँ, वो क्या अभी सारे कोई मैसेज भेज रहे हैं हीलिंग सेशन भक्तांबर, वो क्या है? वो मिथ्या है कि क्या है?
अम, उसके बारे में शास्त्र में कुछ भी नहीं कहा है कि ऐसा कुछ हीलिंग सेशन या हीलिंग अपने में पॉसिबल है, लेकिन अगर हम उसको सामाजिक तरीके से देखें, व्यवहार के तरीके से देखें, तो अ- अपनी श्रद्धा के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना।
वही। हाँ, मैसेज देख रही हूँ मैं, बोली ये क्या है? अच्छा, नहीं मतलब वो मिथ्या की कोटि में नहीं आएगा?
मिथ्या की कैटेगरी में नहीं आएगा।
अच्छा,
हाँ, लेकिन शास्त्र में कहीं इसका रेफरेंस भी नहीं है।
क्योंकि हम तो इतना जानते हैं कि अपने को करना है स्तुति, कुछ आशा नहीं रखनी है।
हाँ, बस अपने को अगर नहीं समझ में आ रही बात तो वहां पर नहीं जुड़ी है,
या श्रद्धा करके आपने हमें स्तोत्र बोलना है बस।
हाँ ठीक।
बस।
वही वही तो हम रोज बोल दो पूरा बस हो गया, ऐसा थोड़ी है कि बोलना।
अपना तो कुछ कर ही रहे हैं ना, हमें तो ऐसी जरूरत ही नहीं है, है ना।
हाँ।
हम्म, ऐसा कोई प्रमाण शास्त्र में नहीं है।
खाली मुझे वो जानना था कि मिथ्या है कि क्या है, ये लोग करते हैं सब पता नहीं कहाँ से, लेकिन मिथ्या तो नहीं गिना जाता।
हाँ, मिथ्या तो नहीं कह सकते क्योंकि अ, मंत्र तो हमारे जो हैं सो अच्छे हैं, राइट? उनमें तो कोई भी मिथ्यात्व नहीं है। वो मानने वाले के ऊपर डिपेंड कर रहा है वो किस अंडरस्टैंडिंग के साथ उसको एक्सेप्ट कर रहा है, राइट?
अच्छा, लेकिन हमारे में तो ये कहते हैं ना कि आप बस काम कार्य करते जाओ, फल की आशा मत रखो, तो अपने आप ही फल मिल जाते हैं।
उसको जी। बिल्कुल। देखिए क्या होता है, जैसे कोई देव जन्म लेता है ना, अगर वह सम्यक दृष्टि देव है या मिथ्या दृष्टि देव है, दोनों ही देव तुरंत जब भी जन्म लेते हैं, उठते साथ ही स्नान आदि के बाद अपने देव मंदिर जाते हैं, ठीक है।
हाँ। हम्म।
जो मिथ्या दृष्टि होता है वो उनको कुल देवता मान के पूजा करता है, और जो सम्यक दृष्टि होता है वो उन्हें जिनेंद्र देव मान के पूजा करता है, ठीक।
हाँ। अच्छा। हाँ, कुल देवता हमारे में नहीं है।
देव सामने है लेकिन सेम है, ठीक है ना।
सच्ची।
उसको मानने के ऊपर वह मिथ्या दृष्टि और सम्यक दृष्टि हो रहा है, ठीक है ना। उसने कुल देवता माना, उन्हें वीतरागी देव नहीं माना, ये मेरी रक्षा करेंगे।
अच्छा, अच्छा। अच्छा।
तो इसी तरह से जो भक्तामर जी में अगर कोई आपसे कह रहा है कि ये ऐसा करने से आप ठीक हो जाएंगे कुछ है, तो सामने वाला हो सकता है नॉन Jain भी हो, उसको पता ही नहीं है कि ये किसकी व-, अ, स्तुति की जा रही है यहाँ पर, है ना।
हाँ। सही।
तो इसलिए वो उसको क्या मान के कर सकता है कि यहाँ भाई कुछ अच्छा बता रहे हैं, देव है कोई, उनका करना है हमें। तो सामने वाले की अंडरस्टैंडिंग पे असर पड़ेगा।
हाँ। हाँ।
इन, इन, इन एक और ये एस्पेक्ट है, जैसे विशल्या का जीव था वो इतनी पुण्यात्मा थी कि उसके पा, पा, पानी से लोग ठीक होते थे। तो ऐसे ही जैसे कई बार ऐसा भी हो सकता है कि पुण्यात्मा व्यक्ति या किसी के हाथ में इस तरह का है, पिछले जन्म से पुण्य मिला है कि वो किसी को, किसी के लिए प्रार्थना कर देगा तो ठीक हो जाएगा।
जी।
और स्पेशली मुनि महाराज, वो लोग का इतना पुण्य होता है कि आप उनके पास जाने से ही आपकी व्याधि ठीक हो जाती है।
हाँ।
तो उसको रेकी नहीं मांगती थी, यू कैन जस्ट थिंक किसी का पुण्य भी ऐसा हो सकता है ना, जैसे विशल्या का,
हाँ हाँ। हम्म, यस।
हाँ, हाँ, हाँ।
कि कोई आपके लिए प्रार्थना करे, और स्पेशली जो रेकी हम्म?
तो उससे रिद्धियाँ होती हैं, अगर आपने जाना हो, रिद्धियाँ हुआ करती थी पहले के समय में भी, राइट।
हम्म।
रिद्धिधारी मुनिराज जिनके की छूकर वायु अगर उनके से छूकर गुजरती थी तो उस वायु के छूने मात्र से ठीक हो जाता था कोई, ठीक है। उनकी वायु से इवन जहर तक उतर जाता था, राइट। तो इस तरह से पहले बहुत होता था ये सब, लेकिन आज वो सिद्धियां नहीं है। आज ये थोड़ा सा प-, आ, प्रमोशन के लिए कह लीजिए, अपनी पब्लिसिटी के लिए, जनता की इग्नोरेंस की वजह से, राइट। ऐसा कुछ नहीं है कि उनके पास कोई सिद्धि है।
ठीक है ना? ये अपने अपने जितने भी लोग वहां पर जुड़ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हर एक का सब कुछ काम हो जा रहा है।
ये सिद्धि नहीं होती एक्चुअली में, उनमें यश होता है किसी किसी में। मैं तो ये मानती हूँ, क्योंकि मैंने अपनी माँ को देखा, वो जिसका भी करती हूँ वो बड़े दिल से करती हूँ, उसकी ठीक हो जाती है। उनको किसी को दर्द होगा जरा सी मालिश, खुद इतना बुढ़ापा नब्बे साल की आज भी वो करती है, अब नौकर चाकर सब तक की करती है वो मालिश, और वो ठीक हो जाता है, खुश हो जाते हैं।
हाँ हाँ।
किसी में वो होता होगा, मैं तो ये जानती हूँ।
हाँ, हो सकता है पहले का तप हो उनका, पुराना तप की वजह से।
हाँ, तब तो बहुत किया उन्होंने, इतना गजब का कि कोई शायद ही नहीं, ये तो बहुत तब तो ऐसा किया है, मैं कैसे रात दोपहर की शायद बारह बज जाए, उन्होंने अगर मंदिर दर्शन नहीं किए हैं तो उनको मुंह में मंजन तो करना दूर, पानी भी नहीं मुंह में डालती।
हाँ तप होगा ये तो डाल का बैठना और काट का बैठना डाल का टूटना।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो यहाँ पर हाँ, बहुत सुंदर।
नहीं, बहुत तब तो खैर बहुत ज्यादा है।
तो यहाँ पर अशरण भावना और अनित्य भावना, इन दो से रिलेटेड किसी को कोई प्रश्न? अशरण भावना में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, जिन जो भी पूजा करते होंगे, चत्तारी मंगलम पढ़ते हैं, उसमें आता है अरिहंता, अरिहंत की शरण, सिद्ध की शरण, है ना। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि अशरण भावना कि कोई भी बचाने वाला नहीं है, तो क्या हम सच में बेसहारा हैं? तो यहाँ पर जो बातें बताई हैं कि ये सब कुछ नहीं बता सकता, बचा सकता, रक्षा मंत्र, टोटके, मणि आदि, राइट। लेकिन हमें कौन बचा सकता है मरने से? मरने से कौन बचा सकता है हमें?
अपना आत्मा ही, हम आत्मा का ही
हम अपने जन्म मरण के चक्र से ही बच जाएं अगर,
ले जाएंगे तो हाँ,
अपना पुरुषार्थ, अपना का पुरुषार्थ।
है ना, तो मरने से बच जाएंगे ना, फिर हमें ना तो जन्म लेना पड़ेगा, तो जन्म नहीं लेंगे तो मरण भी नहीं होगा हमारा। तो हमें किसकी शरण लेनी चाहिए? धर्म की शरण,
धर्म की शरण, हाँ।
है ना। तो धर्म की शरण बता दी कि हाँ शरण ढूंढनी है तो उधर जाओ, यहाँ पर इस संसार में मणि मंत्र तंत्र आदि कोई नहीं बचा सकता। ये सब कुछ तो सुर असुर और खगादि आदि के पास, सबके पास थे। चक्रवर्ती के पास क्या नहीं रहता, है ना। तो लेकिन उसको भी कोई नहीं,
तभी संयोग अशरण है, ऐसा बताना है।
तभी संसार में हर तरफ अशरण है। लेकिन एक धर्म, हाँ,
अशरण है, ओनली धर्म ही है कि हम शरण जाके हम अपना कल्याण कर, कर सकते हैं, आत्मा का,
बस कल्याण करके हम खुद अपने आप को बचा सकते हैं।
या, आत्मा का कल्याण कर सकते हैं और अपने आप को ये जन्म मरण से छुटा छुटकारा दे सकते हैं।
जी, तो अपने आप को ये नहीं मानिएगा कि अरे अब हम, हमारी तो कोई शरण नहीं है। जैसे कई लोगों का विजुअलाइजेशन क्या रहता है कि हम, हमें कुछ हो गया तो हमें कोई बचाने वाला नहीं है, हम तो सोच रहे थे हमारा परिवार हमें बचा लेगा, हम तो सोच रहे थे हमारा धन हमें बचा लेगा। तो वो क्या है, उसमें चले जाते हैं एकदम से और ज्यादा लो फीलिंग में, है ना?
जाते हैं हाँ।
तो उस फीलिंग में नहीं जाना, उसमें जाने की बात नहीं कर रहे हैं, ये रियलाइज करवा रहे हैं कि जब काल आता है उस समय कोई नहीं बचा सकता सिवाय धर्म के। तो धर्म की शरण ले लो तो उससे बच सकते हो,
हम्म।
ठीक है ना? इसलिए समाधि मरण करने को बोला है ना। मरण समय क्या करो, सब तरह का पाप, सब तरह का परिग्रह छोड़ दो, है ना? और सिर्फ हाँ, भगवान की भक्ति उस समय जो याद है वो कर लो, तो और कोई शरण नहीं है उस समय सिवाय धर्म के। ठीक है, तो संसार भावना हम नेक्स्ट उसमें कर सकते हैं। अगर किसी को कुछ भी क्वेश्चन है, ना समझ आ रहा हो तो please feel free to ask.
Charu ji ऐसा बोलते हैं कि आत्मार्थ आत्मार्थी निज स्वभाव के शरण ग्रहण करके अनंत सुखी को वो इस पवित्र भावना से यह शरण भावना
Ji. हम्म। हाँ बिल्कुल।
इसका मतलब बताते हैं या।
हाँ, बेसिकली अपनी ही शरण में आ जाओ। और अपनी शरण क्या मतलब, जीव की, जीव को ही भाव, जीव का ही ध्यान करो, है ना? अपनी ही शरण में आना मतलब जीव का ही ध्यान करना और कहीं मत भागो, है ना?
ध्यान करो और हम
शरण के लिए कहीं और मत जाओ, अपने ही पास आ जाओ। अपनी जो जीव है वो ही नित्य है, है ना?
हम्म।
उसी का ध्यान करो, उसे ही बचाना है।
मीन्स अपने आत्मा का ही शरण ग्रहण करो ऐसे ही बोला है।
हम्म। बिल्कुल।
अनंत सुख मिलेगा बाहर नहीं ढूंढना है।
हाँ, बाहर नहीं ढूंढना है। वस्तु स्वभावो धम्मो, है ना? बहुत सबने पढ़ा होगा ये, वस्तु का स्वभाव ही धर्म है।
हम्म, या।
और वस्तु यहाँ पर क्या, जीव है ना? जीव का स्वभाव धर्म है। तो अगर हम अपने ही स्वभाव अपने ही पास आ जाते हैं तो वही धर्म हो गया और उसी की शरण लेने को कहा जा रहा है, है ना? हम्म। ठीक है, तो ये सबको समझ में आ रहा है। सामायिक के लिए, चिंतन के लिए ये विषय दिया जा रहा है। तो इसमें से आप कोई भी एक भावना पकड़कर चिंतन कर सकते हैं, नहीं तो बारह की बारह का कर सकते हैं, लेकिन ये करना जरूरी है। ठीक है,
चारू जी एक एक बार ना हम करेंगे एक एक इसके ऊपर आप सिखा देना थोड़ा सा ध्यान दें।
बिल्कुल बिल्कुल, वी कैन डू दैट.
या।
हाँ,
अपने भैया वस्तु साथ स्वाध्याय और धर्म बताया, क्या बताया?
वस्तु स्वभावो धम्मो, वस्तु का स्वभाव धर्म है। हाँ, वस्तु मतलब जीव यहाँ पर।
ओके।
ठीक है, तो JinVaani स्तुति कर ले। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, सोवाणी मस्तक धरो सदा देत दोक। हे JinVaani भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरा शरणा गहे सो पावे सुख चैन। नौ बार नमस्कार।
और एक चीज़ जानकारी के लिए बता दें कि ट्यूसडे को जो अभी एक नई क्लास शुरू की थी, तो उन पार्टिसिपेंट्स का रिक्वेस्ट था कि हमें विषय जो है वो थोड़ा टेक्निकल समझना है, तो उसके लिए अब हमने कर्म सिद्धांत जो तत्वार्थ सूत्र का आठवां अध्याय है वो शुरू करने वाले हैं। ठीक है, तो ये कमिंग ट्यूसडे से वो क्लास ट्यूसडे 8:30 PM।
तो Tuesday को किसके लिए आपने करी क्लास शुरू?
एक नया बैच शुरू किया था यंग प्रोफेशनल्स के लिए, इफ यू रिमेम्बर,
नहीं मालूम है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
है ना। तो पहले तो हमने टाइम चेंज किया, पहले सैटरडे मॉर्निंग शुरू किया था, तो फिर
अच्छा, हमको नहीं पता।
अच्छा।
ट्यूसडे कि भाई वीकडे में इजी रहता है इवनिंग के टाइम पे।
हाँ। तो वो आप मेरे को भेजेंगे क्या वो बिग कोपल बिग?
आप हाँ, मैं भेज सकती हूँ, लेकिन आप तो रिकॉर्डिंग ही सुन पाएंगे ना, क्योंकि आपको लेट होगा कब।
नहीं मैं कोपल के लिए करा था मैंने उसको सैटरडे बोला था तो उसने मना कर दिया था तो अगर वो कोपल ज्वाइन कर सकती है मैं, अ,
रिकॉर्डिंग बंद करना पहले।
हाँ हाँ हाँ, श्योर श्योर। तो कर्म कर्म सिद्धांत पढ़ेंगे हम।
नहीं।
हाँ, हम लोग ज्वाइन कर सकते हैं चाहे।
कितने बजे हम लोग हम लोग ज्वाइन करेंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अभी ये वाला ये टॉपिक सभी
आप प्लीज लिंक
कितने बजे?
ज्वाइन कर सकते हैं, तो I will share the link in the group,
भेज दीजिएगा।
और टाइम, लिंक एंड टाइम किस दिन है?
आप ज्वाइन कर लीजिए।
हाँ, टाइम उस पर पूरा।
ट्यूसडे 8:30 PM,
best.
Eight thirty P M.
same same Zoom link है।
Tuesday, उनका तो Saturday eight thirty.
Okay okay, हम लोग बीच में ज्वाइन।